नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका feedback है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civil.
आज के वीडियो से हम अपने आर्ट एंड कल्चर के एक नए टॉपिक की शुरुआत करेंगे जो कि है इंडियन sculpture, pottery और Architecture। तो आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हड़प्पन sculpture, pottery और Architecture। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन के फॉर्म में इस पूरे टॉपिक को कवर करते हैं। हमारा क्वेश्चन कह रहा है write a short note on the architecture, sculpture and pottery of Harappan civilization. हड़प्पा सभ्यता की वास्तुकला, मूर्तिकला और मिट्टी के बर्तनों पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। हम आंसर की शुरुआत करेंगे ये बताते हुए कि हड़प्पा सभ्यता 2500 बीसीई में सिंधु नदी के तट पर उभरी थी। यह सभ्यता पश्चिमी भारत के एक बड़े हिस्से में फैली हुई थी और ये एक नगरीय सभ्यता थी और कला की दृष्टि से अत्यंत विकसित थी। इसकी मूर्तियां, मिट्टी के बर्तन, आभूषण, मोहर आदि सभ्यता की कुछ उल्लेखनीय विशेषताएं हैं। हड़प्पा, मोहनजोदाड़ो, कालीबंगा, लोथल, धोलावीरा, राखीगढ़ी आदि इस सभ्यता के कुछ प्रमुख स्थल हैं। उसके बाद हम आएंगे हड़प्पन सिविलाइजेशन के Architecture यानी वास्तुकला के पार्ट पर। तो हम बताएंगे हड़प्पा के नगर कैसे हुआ करते थे। हड़प्पा के नगर आयताकार ग्रिड पैटर्न में बने होते थे, रेक्टेंगुलर ग्रिड पैटर्न में बने होते थे और यहाँ की सड़कें एक दूसरे को राइट एंगल यानी 90 डिग्री पर काटती थीं। ये बहुत अच्छी तरीके से डिज़ाइन और उन्नत जल निकासी प्रणाली यहाँ पे हुआ करती थी, यानी बहुत अच्छा और बहुत एडवांस ड्रेनेज सिस्टम हुआ करता था। हर एक घर एक नाली से जुड़ा रहता था, फिर पूरे एरिया की नालियाँ जा कर के एक बड़े नाले से जुड़ा करती थी। जिस तरीके का ड्रेनेज सिस्टम आज प्रेजेंट टाइम में देखने को मिलता है, उसी टाइप का ड्रेनेज सिस्टम बहुत साफ सुथरा, बहुत ही एडवांस ड्रेनेज सिस्टम हमें हड़प्पन सिविलाइजेशन का भी देखने को मिलता है। और ये नालियाँ सेसपिट से ढकी हुआ करती थीं, जिससे कि सेसपिट को खोल करके नालियों की सफाई भी की जा सकती थी। तो हम कह सकते हैं कि अपने टाइम के हिसाब से ये पूरी सिविलाइजेशन बहुत एडवांस हुआ करती थी, बहुत अच्छी तरीके से डेवलप थी, इनकी टाउन प्लानिंग बहुत अच्छी थी। फिर पूरे शहर को कई ब्लॉकों में विभाजित करके रखा हुआ था इन्होंने और घरों से जुड़ने के लिए छोटी-छोटी गलियां हुआ करती थी। एक ब्लॉक हुआ, इसमें कई सारे घर हैं मान लीजिए, तो यहाँ पे एक गलियां होती थी जो कि घरों को आपस में जोड़ती थी, लेन्स हुआ करती थी। और उसके बाद हड़प्पा के शहरों को दो पार्ट में डिवाइड किया जाता था। जो वेस्टर्न साइड होता था, पश्चिमी साइड होता था, वो पार्ट थोड़ा उठा हुआ होता था, उसे सिटाडल कहते थे या पश्चिमी गढ़ कहते थे। और ये पार्ट जो होता था, उठा हुआ भाग, इसका उपयोग प्रशासनिक भवनों के रूप में या शासकों के आवास के रूप में या अन्य भंडार के रूप में भी किया जाता था।
और जो निचला हिस्सा होता था वो मजदूर वर्ग के लिए होता था। और जो निचले हिस्से में पाए जाते थे घर, उनमें दो मंजिला घर पाए जाते थे और साथ ही साथ इन घरों में बाथरूम भी हुआ करते थे, यानी स्नान घर हुआ करते थे और इनमें सीढ़ियाँ हुआ करती थीं। तो टू स्टोरी हाउसेस पाए जाते थे और इनमें सीढ़ियाँ देखने को मिलती थी, साथ ही साथ यहाँ पे इनमें घरों में ही बाथरूम भी हुआ करते थे। हड़प्पा सभ्यता में तीन तरीके के घर पाए जाते थे, एक तो ड्वेलिंग हाउसेस यानी जिनमें लोग रहा करते थे, रहने वाले मकान, फिर सार्वजनिक भवन जैसे कि पब्लिक बिल्डिंग्स हो गई यानी ऑफिशियल बिल्डिंग्स आप समझ सकते हैं। उसके बाद सार्वजनिक स्नान घर, तो ये Harappan civilization का एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर था सार्वजनिक स्नान घर या पब्लिक बाथ। और एक पब्लिक बाथ का बहुत बड़ा एग्जाम्पल हमें देखने को मिलता है मोहनजोदाड़ो में। और ये जो भवन हुआ करते थे, जो घर हुआ करते थे, ये पकी हुई ईंटों से बना करते थे। तो उस टाइम पे भी ये ईंटें पका करके बहुत मजबूत मकान बनाया करते थे। जो आज के समय में सीमेंट से ईंटें जोड़ी जाती हैं, तो उस टाइम पे मोल्टार का उपयोग किया जाता था ईंटों को जोड़ने के लिए। तो सोचिए कितना एडवांस इनकी उस टाइम के हिसाब से टेक्नोलॉजी इनकी हुआ करती थी। फिर उसके बाद हड़प्पन नगरों में सार्वजनिक स्नान का प्रचलन था और एक ऐसा ही महान स्नान घर हमें मोहनजोदड़ो में मिलता है। उसके बाद दूसरा आर्ट का पार्ट आता है मूर्तियाँ। तो हड़प्पा में सबसे पहले स्कल्पचर्स या मूर्तियों में हम मोहरें देखेंगे, यानी सील्स हड़प्पन जो हुआ करती थी। तो हड़प्पा की मोहरें स्टेटाइट की बनी रहती थी और स्टेटाइट क्या होता है, ये एक नरम पत्थर होता है। स्टेटाइट की सील्स हुआ करती थी और ये सील्स जो Harappan civilization बाहर वेस्टर्न साइड में इनका व्यापार होता था, तो हमें ये सील्स बाहर के देशों में भी देखने को मिली हैं, वहाँ से भी मिली हैं। तो हमें ये पता चलता है कि Harappan civilization का वेस्ट वर्ल्ड के साथ ट्रेड रिलेशन हुआ करता था। हड़प्पन सील्स स्टेटाइट के अलावा अगेट, कॉपर या टेराकोटा की भी बनी होती थी। और यूँ तो ये सारी सील्स हर शेप में होती हैं, रेक्टेंगुलर होती है, स्क्वायर होती है, सर्कुलर होती है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो मोहरें पाई गई हैं वो वर्गाकार यानी स्क्वायर शेप में पाई गई हैं। फिर हड़प्पा की मोहरों पर चित्रात्मक शिलालेख मिलते हैं। तो जैसे हमने देखा था जब हम स्क्रिप्ट्स पढ़ रहे थे कि अब तक हड़प्पन लिपि को समझा नहीं जा सका है, ये पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन करती है लिपि, इसमें शब्द की जगह पिक्चर से अपनी बात को दर्शाने की कोशिश की जाती है। तो हड़प्पन लिपि में भी इसी तरीके से इंस्क्रिप्शंस होते हैं। इनमें जानवरों के इंस्क्रिप्शंस होते हैं, जैसे एक गेंडा है, एक गेंडा यानी कि एक यूनिकॉर्न की एक सींग वाले गेंडे की आपको पिक्चर देखने को मिलेगी, कुबड़ वाला बैल यानी हम्प्ड बुल, फिर राइनोसेरोस और यानी कि गैंडा, फिर बाघ, हाथी, भैंस, बाइसन, इस तरीके के चित्र देखने को मिलते हैं। और आपको एक ये पॉइंट याद रखना है कि यहाँ पे आपको काऊ का कोई भी चित्र देखने को नहीं मिलेगा।
और फिर उसके बाद आता है कि अधिकांश लिपियों में दोनों तरफ मतलब जो सील्स हुआ करती थी, देखिए सील होगी तो किसी जब किसी पत्थर की बनी हुई है तो थोड़ी सी मोटी सी देखने को मिलेगी, एक सिक्के से थोड़ी ज़्यादा मोटी होगी। तो ज़्यादातर सीलों में ये दोनों साइड, इस साइड और इस साइड जो बैक और फ्रंट दोनों साइड्स होते हैं, यहाँ पे आपको इंस्क्रिप्शन देखने को मिलेंगे इसी लिपि में, पिक्टोरियल लिपि में। पर कुछ सीलों पे ये देखने को मिला है जो इसका ये मोटा हिस्सा राउंड वाला रहता है, ये थर्ड जो इसका हिस्सा देखने को मिलेगा, इस पे भी इंस्क्रिप्शन देखने को मिले हैं। तो कुछ सील्स ऐसी पाई गई हैं जिनमें तीन तरफ लिखावट देखने को मिलती है। सबसे फेमस एग्जाम्पल है पशुपति सील। पशुपति सील में एक मानव आकृति यानी कि ह्यूमन फिगर है और उसमें राइट साइड पे आपको हाथी और बाघ के चित्र देखने को मिल रहे हैं, बाईं तरफ गैंडा और भैंस है और जो ह्यूमन फिगर है उसके पैरों के पास देखने को मिलते हैं आपको दो एंटीलोप्स यानी कि मृग। फिर हमारा दूसरा आर्ट फॉर्म आता है कांस्य आकृतियाँ यानी कि ब्रॉन्ज फिगर्स। तो हड़प्पा सभ्यता के दौरान कांस्य की ढलाई प्रचलित थी, यानी ब्रॉन्ज कास्टिंग इस टाइम पे हुआ करती थी और ब्रॉन्ज कास्टिंग करने के लिए ये लोग लॉस्ट वैक्स टेक्निक का उपयोग करते थे। कांसे की मूर्तियाँ सबसे अधिक, कांसे की मूर्ति का सबसे अधिक प्रसिद्ध उदाहरण है मोहनजोदड़ो से मिली हुई एक त्रिभंग पोस्चर में खड़ी हुई लड़की की कांस्य की प्रतिमा। तो जब हमने डांस फॉर्म पढ़ा था तो हमने त्रिभंग पोस्चर के बारे में पढ़ा था, तो आपको रिकॉल करना है और ये बताना है कि त्रिभंग पोस्चर किस डांस फॉर्म का एक स्पेशल फीचर है। तो वही जो हमारा त्रिभंग पोस्चर डांस फॉर्म वाला था, उसी त्रिभंग पोस्चर में वो स्टैचू डांसिंग गर्ल का खड़ा हुआ है। और हमने जैसा डिस्कस किया था कि तीन जगह बेंट होता है बॉडी में, एक नेक पे, एक हिप पे और एक नी पे, तो उसी पूरे बेंट के साथ ये फिगर है। इसके बाद आती हैं टेराकोटा की आकृतियाँ। टेराकोटा की आकृतियों को बनाने के लिए पिंचिंग टेक्निक का यूज़ किया जाता था। तो हमने देखा ब्रॉन्ज कास्टिंग के लिए लॉस्ट वैक्स टेक्निक का यूज़ किया जाता था और टेराकोटा की आकृतियाँ बनाने के लिए पिंचिंग टेक्निक का यूज़ किया जाता था। टेराकोटा से ज़्यादातर बनाए जाते थे खिलौने और जानवरों के मिनिएचर्स, ये सब बनाए जाते थे। और ज़्यादातर टेराकोटा की जो आकृतियाँ मिली हैं गुजरात और कालीबंगन से मिली हैं। तो आपको ये बताना है जो एक कार्ट मिला हुआ है टेराकोटा का वो कौन सी जगह से मिला है। और कई हड़प्पा के स्थलों पे देवी माँ यानी कि मदर गॉडेस का स्टैचू मिला है टेराकोटा का बना हुआ। उसके बाद स्टोन स्कल्पचर्स आते हैं यानी पत्थर की मूर्तियाँ। तो पत्थर की मूर्तियों में एक सबसे फेमस मूर्ति आपको मिलेगी बियर्डेड प्रीस्ट, एक दाढ़ी वाले पुजारी की मूर्ति देखने को मिलेगी जिसका एक साइड पे शॉल लिया हुआ है, शॉल पे डिज़ाइन बना हुआ है, बहुत डिटेल्ड मूर्ति है, आप उसे गूगल करके देख सकते हैं और आपकी बुक्स में भी वो फिगर बना होगा, एनसीईआरटी में भी बना हुआ है। और सभ्यता, इस सभ्यता में पत्थर की मूर्तियों का सबसे बेहतरीन उदाहरण यही बियर्डेड प्रीस्ट वाला। उसके बाद लाल पत्थर की रेड सैंड स्टोन की मूर्ति की अगर हम बात करें, लाल बलुआ पत्थर की मूर्ति, तो एक मेल टॉर्सो यानी एक नर धड़ की जो आकृति है जिसमें कंधे पर भी एक होल है मुंह वगैरह सर वगैरह फिट करने के लिए, तो ये दो उदाहरण हमें देखने को मिलते हैं पत्थर की मूर्तियों के।
फिर उसके बाद pottery यानी मिट्टी के बर्तन आते हैं। तो हड़प्पा के स्थलों से सादे और चित्रित यानी कि प्लेन और कलर्ड दोनों, पेंटेड दोनों तरीके की pottery मिली है। और जो पेंटेड pottery है उसमें लाल और काले रंग का यूज़ किया गया है उसे पेंट करने के लिए। और इस पर डिज़ाइंस बने हुए हैं पेड़ के, जानवरों के, ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स बने हुए हैं। और अधिकांश मिट्टी के बर्तन उस टाइम पे पहिए से बनाए जाते थे। तो इनका जो pottery की टेक्निक थी ये भी डेवलप हो चुकी थी। ये व्हील का यूज़ किया करते थे, हैंडमेड pottery बहुत कम देखने को मिलती थी, ये व्हील से pottery बनाया करते थे। और pottery यानी मिट्टी के बर्तनों का यूज़ किया जाता था सामान को स्टोर करने के लिए यानी भंडारण के लिए। उसके बाद सजावटी उद्देश्य से भी किया जाता था, जैसे कि आज के टाइम पे भी कुछ हमारे घर में अलमारियाँ रहती हैं जिनमें कि हम अपने सेरामिक्स को सजाते हैं, उस तरीके से ये लोग भी उसे सजाया करते थे। और छिद्रित बर्तन जो होते थे, परफोरेटेड pottery होती थी, उसे एज ए स्ट्रेनर यूज़ किया जाता था, छन्नी की तरह यूज़ किया जाता था लीकर यानी शराब को छानने के लिए। तो हमने देखा कि किस तरीके से अपने टाइम के हिसाब से कितने आगे थे या थे Harappan civilization वाले, सिविलाइजेशन कितनी आगे चल रही थी उस टाइम पे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये अचानक से वैनिश हो जाती है पूरी सिविलाइजेशन। और उसके बाद फिर एक टाइम पीरियड ऐसा आता है जिसमें कि कोई भी हमें साक्ष्य नहीं मिलते हैं। उसके बाद से फिर हमारा वैदिक पीरियड शुरू हो जाता है जो कि एक रूरल सिविलाइजेशन थी। तो हमने देखा कि वर्ल्ड की पहली इतनी डेवलप्ड अर्बन सिविलाइजेशन हमारी कंट्री से ही बिलोंग करती है, जो कि Harappan civilization. इसी के साथ हमारा फर्स्ट पार्ट ख़त्म होता है इंडियन sculpture, pottery और Architecture का। अब हम नेक्स्ट वीडियो में मौर्यन sculpture, pottery और Architecture को डिस्कस करेंगे, तो बने रहिएगा चैनल के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.